केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने एक बड़ा आरोप लगाया है। उनका कहना है कि हिंदू वोटर्स के वोट काट दिए गए। हमारे साथ हैं केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh.
देखिए, मैं जिस दिन चुनाव लड़ रहा था, वोटिंग था, उस दिन जगह जगह से आ रहा था कि हमारे वोटर कार्ड लेके जा रहे हैं, मेरा नाम नहीं है। और कई लोग तो डीएम के आगे धरना दिए, डीएम भी बेबस था, कुछ कर नहीं सकता था। जब हमारे बगल के राज्य के राजमहल के एक विधायक अनंत ओझा ने इस पर बूथवाइज समीक्षा की, तब हम भी करवाना शुरू किए हैं बूथवाइज समीक्षा, और ये अब खुल करके निकल के आ रहा है कि हर बूथ से 20-30 से लेकर के 50 वोट तक डिलीट किए गए हिंदुओं के। और राजमहल में आया है कि मुस्लिम बूथों पर 2019 में जहां 672 था, वहां 1470 आ गया है। इतने वोट बड़ा, बूथ को दो भाग में बांट दिया गया, बट ही जाता है, नियम ही है। तो ये लव जिहाद के, लैंड जिहाद के बाद वोट जिहाद हुआ, बूथ जिहाद हुआ। और ये बूथ जिहाद, जितना हिंदुओं का वोट कटा उतना ही आबादी के अनुरूप मुसलमानों का वोट जुटा।
आप वोट जिहाद की बात कर रहे हैं गिरिराज जी, ये बताएं कि आखिर कौन कर रहा है ये और कहां-कहां ये आपने देखा?
ये आ रहा है सूचना बंगाल, झारखंड, बिहार, यूपी, हर जगह से। अब मैं पहले अपने कंस्टिट्यूएंसी को और अगल-बगल बिहार को, झारखंड लिया है। अब धीरे-धीरे जब होगा तो देश के चुनाव आयोग से मेरा अपील है कि इसके आधार पर एक सर्वेक्षण का गहन चिंतन किया जाए, इस पर गंभीर चिंता की जाए।
कौन कर रहा है ये बूथ जिहाद?
और कौन टुकड़े टुकड़े गैंग बड़ा तिस्मार खां बोल बन रहे थे। हर लोकसभा में लगभग 1 लाख वोटों की चोरी की है, 1 लाख वोटों की लोकसभा के चुनाव। अब ये धीरे धीरे बात खुलने लगी है।
आपने जिन चार राज्यों का नाम लिया उसमें बिहार और उत्तर प्रदेश में आपकी सरकार है, फिर ये कैसे हो रहा है?
सरकार ये काम फिर अब सरकार से हर चीज जब चुनाव आयोग ले लेता है तो चुनाव आयोग का एक सिस्टम है, उसी में हैक हुआ है। इसकी जांच होगी, जांच होगी तो पता चलेगा कौन दोषी है। हम तो केवल चीजों को रख रहे हैं।
उत्तर प्रदेश में एक मामला सामने आया है जहां दुकानों के बाहर दुकानदार के नाम को लिखने की बात सामने आई है और सबसे बड़ी बात यह भी है कि जिस तरह कांवरियां उत्तर प्रदेश में मूव करते हैं उसी तरह से बिहार से झारखंड की तरफ भी करते हैं, तो क्या आपको लगता है बिहार में भी इसकी जरूरत है?
देखिए, मैं मनमोहन सिंह को धन्यवाद दूंगा कि 2006 में उन्होंने एक कानून बनाया था, 2011 में उसके सारे नियमावली नियम बन गए और लगता है इसी आधार पर उत्तर प्रदेश की सरकार ने महसूस की होगी, उन्होंने लाया है। जब लाया है तो लोगों को पालन करना चाहिए। यूपी के प्रशासन को महसूस हुआ तो बिहार को भी महसूस होगा तो करे।
आप भारत सरकार के कद्दावर मंत्री हैं, अगर आपका इतना बड़ा दावा है तो क्या भारत सरकार अपनी तरफ से इसमें कोई जांच या समीक्षा की घोषणा करेगी?
अरे भाई, चुनाव आयोग का मामला, हर चीज में सरकार थोड़े हस्तक्षेप करती है।
विपक्ष ने पटना में सड़क पर एक प्रतिरोध मार्च किया और उसका कहना था कि राज्य में क्राइम की घटनाएं बढ़ गई हैं, हालांकि तेजस्वी खुद नहीं थे नेता प्रतिपक्ष।
तेजस्वी जी एक गंभीर विपक्ष नहीं है नेता, गंभीर होते तो ये समय बाढ़ का समय, बिहार बाढ़ से ग्रसित आधा बिहार रहता है और सामाजिक सौहार्द बिगड़ने, बिगाड़ने की कोशिश भी की जा रही है, लेकिन वो तो कहीं विदेश देश से कहाँ है पता नहीं है, लेकिन कहीं बाहर है, गए हैं आराम फरमाने चुनाव में जितना मेहनत किए थे। विपक्ष ये भी कह रहा है मुझे पुराने दिन लौटा दो, तो मैं पूछना चाहता हूं कि लालू जी, क्या आपके नरसंहार के दिन कह रहे हैं लौटा दिया जाए? क्या जिस तरह से अपहरण उद्योग चल चुका था वो दिन लौटाने के लिए कह रहे हैं? या मां कहती थी बबुआ घर शाम के प-, पहले आ जा, वो दिन लौटाना चाह रहे हैं? शोकेस से, शोरूम से गाड़ियां निकाल ली जाती थी, वो दिन लौटा लेना चाहते हैं? जिस दिन मुकेश सहनी जी के पिताजी की हत्या हुई, हम सब भी मर्माहत हुए, मुख्यमंत्री ने भी संवेदना प्रकट की और मुख्यमंत्री ने बड़े अधिकारियों के साथ समीक्षा भी की है, निर्देश भी दिया।
ये थे हमारे साथ केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखी। कैमरा पर्सन दीपक के साथ आदित्य वैभव, पटना, Aaj Tak।